हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कलकत्ता रेस की और 20 मार्च की race है। पहली race 2:45, आखिरी race पाँच बज के पंद्रह मिनट में। जैसा कार्ड आज गया है 19 तारीख का। Race कुछ वैसी लग रही है यार, फिर से छः race हैं और छः की छः race आ, वैसी ही दिख रही है आ, जैसी ही मतलब आज की गई है यार। बाकी शॉर्ट ही सिलेक्शन लेके चलूँगा। टॉप horses ऑन फील्ड में भी कुछ इतना मुझे दिखा नहीं कि मतलब किस घोड़े को पिक करना है किसको नहीं करना है। बाकी 1200 मीटर की race है पहली और क्लास फाइव की है। कुछ घोड़े यार मैं वैसे आ, बोल दूंगा तो उन्हें आप मतलब नोट में आप लिख सकते हैं। आ, पहली race 1200 मीटर, अच्छा मैं बता चुका हूँ ये, और मतलब सिंगल पिक लेके चलूँगा। एक नंबर सनफ्लेयर बैंगलोर से घोड़ा आया था यार, और पहला रन मैसूर का था बैंगलोर में, एक रन बहुत बढ़िया था इंस्ट्रक्-, इंस्ट्रक्टर के साथ में। हुड ऑन किए थे, ब्लैंकर ऑफ किए थे, उसके बाद ढाई रुपए का भाव, पांचवा क्लास फोर, फिर यहाँ पे क्लास फोर स्लो निकला। लास्ट टाइम काफ़ी स्लो था यार ब्लैक स्टोन के आगे, और ब्लैक स्टोन याद ही होगा भवानी सिंह ने जो इम्प्रेसिव जिताया था। और ये यार काफ़ी मतलब स्लो निकलने के बाद भी काफ़ी मतलब बढ़िया रन दिया है विनोद शिंदे के नीचे। वेट 50 से सीधा 60 किलो जा रहा है। एंटनी राज बैठा हुआ है और कार्ड कहीं ना कहीं पे एंटनी राज के इर्द गिर्द घूमता हुआ नजर आ रहा है। आ, मुझे लगता है घोड़ा यार अगर गेट से सही निकलेगा तो जीतना चाहिए इस क्लास में। बाकी देखते हैं। बाकी इस race में दो नंबर है ए विंक एंडा स्माइल, कुछ वर्ड होता होगा शायद ये उस साइड में। तो P S Chauhan first time इस पे कोई जॉकी बैठा है तो प्लेस वगैरह आप अपसेट इस तरीके से घोड़े देख सकते हैं। पाँच नंबर है टेंडर हार्ट, प्लेस माइनर देख सकते हैं। छह नंबर इंटेंस बिलीफ मुंबई से आया था घोड़ा विनय जायसवाल, एक नंबर का ड्रॉ है। लास्ट टाइम काफ़ी पीछे रह गया था घोड़ा, तो यहाँ पे ये सरप्राइज कर सकता है एक नंबर के ड्रॉ से। बाकी सिंगल ही पिक सनफ्लेयर एंटनी राज। और सेकंड race में आ जाते हैं। सेकंड race 1200 मीटर की है, क्लास थ्री की है। और यहाँ पे जो मैं पिक लेके चलूँगा दोस्तों, सिंगल ही हॉर्स लेके चलूँगा। सात number fortune teller imran Chishti. Last time miss American pie के साथ में गुड सेकंड हुआ है और उससे पहले 26 ब्लैक के साथ में फेवरेट था। अ, imran chisty बैठा दिया, घोड़े की पोटेंशियल दिख रही है। मुंबई पुणे, अ, होके आया है घोड़ा फैजल अब्बास, तो उम्मीद करते हैं कि एक बेटर रन यहाँ पे देखने को मिले, घोड़ा जीते। थर्ड race में आ जाते हैं। <clears throat> थर्ड race में आ जाते हैं। 1400 मीटर की race है, थ्री ईयर ओल्ड ओनली, और चार घोड़े हैं जिसमें से तीन दिख रहे हैं। ये भी अपने आप में यार बड़ा कठिन हो जाता है। तो यहाँ पे पहले तो मैं एक नंबर को पिक लेके चलूँगा, चैंपियन सुपरनोवा एंटनी राज के नीचे। और पहला रन गुड सेकंड हुआ था ग्लोबल इन्फ्लुएंस के साथ में और लास्ट टाइम ग्लोबल इन्फ्लुएंस के आगे लग रहा था घोड़ा बीट भी कर सकता है बट लैम हो गया। सरप्राइजिंगली ये चीज़ें होती है और एंटनी राज बैठा हुआ इस बारी। तो पहले रन के हिसाब से इस घोड़े को ज़रूर बनता है ये घोड़ा और दूसरा घोड़ा मैं पिक लेके चलूँगा तीन नंबर। बाइब्री एंड जे एच जरूर बैठ गया सी सॉल्ट कैरमल के साथ में अभी ट्रेवर ने जिताया था उस घोड़े को। तो घोड़ा यार काफ़ी स्लो या ये कह सकते हैं लेट गैलप लिया घोड़े ने। उम्मीद करते हैं एक बेटर पोजीशन लेके बैठे घोड़ा 1400 मीटर जाना है और साइड डिस्टेंस का एडवांटेज होना चाहिए इस घोड़े को। तो मुझे लग रहा है ये दोनों घोड़ों ने रन ले रखा है और बेनिफिट होना चाहिए। बाकी अगर <laughs> दो नंबर देखा जाए यार, चार घोड़े चारों की बात करनी पड़ रही है मुझे मजबूरी में, क्या करूँ, race ऐसी है। दो नंबर मैसूर से आ रहा है, बहुत लॉन्गर रोड में जिसे कहते हैं कि माइनर प्लेसिंग आप देख सकते हैं। बाकी चार नंबर मैथांगी ट्रैक जा रहा है घोड़े को यार कंटिन्यू, तो इसको भी मतलब ये दोनों अपसेट के हिसाब से, क्योंकि रन है नहीं यहाँ के और एक और तीन नंबर को बेनिफिट है रन हो गए, तो इसलिए ये दो घोड़े पिक लेके चल रहा हूँ। अगर जेन्युइन race या जो भी है यार, मेरे हिसाब से तो इन दोनों में race होनी चाहिए। बाकी कुछ भी हो सकता है भाई उस टाइम पे, जिस टाइम पे घोड़े भाग लेते हैं ना एक बार गेट खुलने के बाद, उसके बाद कौन जीतेगा, ये जो हार्ट बीट होती है ना जो ऊपर नीचे होती रहती है कि यार वो आया वो गया, अरे पीछे हो गया, अब तो आता ही नहीं, अरे जीत गया, नहीं नहीं अब कौन मारेगा इसे। तो ये सारी चीज़ें ना बस गेट खुलने से पहले और गेट खुलने के बाद की बातें हैं। रिजल्ट कभी-कभी बहुत अलग हो जाता है हमारी सोच से। खैर चौथी race में आ जाते हैं। 1400 मीटर की race है, four year old and over. और लास्ट टाइम सीज पेरिलियस बहुत इंप्रेसिव कह सकते हैं विवेक जी के नीचे तिरपन से साठ जा रहा है। वेट का यार यहाँ पे सात किलो सीधा प्लस है। Iron clad last time improve किया और इस घोड़े को मैंने कहा था ये घोड़ा यार बहुत जल्दी इंप्रूव करेगा और लास्ट टाइम भी इंप्रूव कर गया। बाकी लास्ट टाइम मैं पिक लेके नहीं चला था और इस बार भी फाइनल एंट्री है घोड़े की, मतलब एक बार पहले फाइनल एंट्री थी बेंगलोर में, इस बार इस फील्ड में फाइनल एंट्री कर रहे हैं इस घोड़े की। तो मैं उम्मीद करता हूँ imran chisty के नीचे एक बेटर रन देखने को मिले, घोड़ा यहाँ पे जीतने के चांस बिल्कुल बनते हैं। बाकी पिक मेरी तरफ से जो रहेगा चार नंबर इतोसा नीरज रावल के नीचे, नील दारा जी का घोड़ा है, टाइम एंड टाइड, काफ़ी पेस race, मतलब जिसे कहते हैं फास्ट race, अगर 1200 होती तो शायद इतोसा यहाँ पे डिजर्व बहुत ज़्यादा करता, बट अभी थोड़ा सा इतोसा के लिए ये है कि 1400 मीटर जाना है तो बिल्कुल आ, बनता है, तो मैं इतोसा पहले लेके चलूँगा नीरज रावल, और दूसरा घोड़ा मैं यहाँ पे लेके चलूँगा दो number iron clad imran chisty. उम्मीद करते हैं इन दोनों में race देखने को मिले। बाकी घोड़े यार सभी है।
पांचवी race में आ जाते हैं, 1400 मीटर की race है क्लास थ्री की, और यहाँ पे जो मैं पिक लेके चलूँगा दो number Fort Nelson J H R. Last time काफ़ी लोअर रोड में यार जिस तरीके से घोड़ा बाहर हुआ है, बहुत सरप्राइजिंग था सबके लिए मेरे ख्याल से, बट कुछ नहीं, कुछ नहीं कह सकते। मैंने कहा ना गेट खुलने के बाद सारी बातें ख़त्म हो जाती है, रिजल्ट बिल्कुल। तो ये बड़ा सरप्राइजिंग था लास्ट टाइम जिस हिसाब से घोड़ा बाहर हुआ था। खैर उम्मीद करते हैं इस बारी जे एच अरुल के नीचे एक बेटर रन देखने को मिले। 1200 मीटर और कहीं ना कहीं पे सूटेबल रहा घोड़े के लिए। 200 मीटर एक्स्ट्रा जाना है, 1400 घोड़ा भागा हुआ है एक बारी, ठीक है, एरेलिना के साथ में, तो फील्ड काफ़ी अच्छी देखी हुई है। मैं उम्मीद करता हूँ कि घोड़ा एक बेटर रन यहाँ पे देखने को मिले। और दूसरा घोड़ा मैं पिक लेके चलूँगा छः नंबर ब्लैक स्टोन, ये पैट्रिक क्वीन के पास घोड़ा आ गया, पी एस चौहान बैठा हुआ है। ये घोड़ा यार बहुत ऊपर क्लास जाएगा, मुझे लगता है दोबारा रिपीट करेगा यहाँ पे। बारह सौ तो इम्प्रेसिव जीता है सवा साढ़े चार लेंथों से, चौदह सौ मीटर जाना है, पी एस चौहान बैठा दिया है। ये घोड़ा बिल्कुल रिपीट करना चाहिए और मेरे हिसाब से जाना चाहिए घोड़े को क्लास टू क्लास वन तक, और कलकत्ता में करेगा ये, कुछ बड़ा नाम करेगा। और उसके बाद आ जाते हैं दोस्तों छठी race में। छठी race यहाँ पे फिर बाद 2000 मीटर क्लास फोर और कॉम्प्लिकेटेड सारी रेसें ऐसी ही है यार। बाकी पिक यहाँ पे मैं लेके चलूँगा तीन number born to be spoiled, last time P S Chauhan ने जीता है और 80 पैसे स्लो निकलने के बाद भी 60 किलो में और साढ़े पाँच किलो माइनस जाना है। हिंदू सिंह बैठ गया है और फ्रंट रनर है घोड़ा। और दूसरा घोड़ा इसी के साथ में भागा था यार, उसको पिक लेके चलूँगा मैं लागड़ साहब का छः नंबर यवर मुस्तकीम आलम। बाकी अगर यार दोनों इन्हीं दोनों में race घूमते हुए दिखे आपको भी, मेरे कई बारी मैं देखता हूँ कि जो घोड़े मैं मतलब मैं क्या शायद मुझे ही वो घोड़े दिखते होंगे जो शायद फेवरेट हो या जो भी हैं, बट कई बार इन दोनों में अगर मतलब race ऐसी देखने को मिले तो एक नंबर पे भी नज़र बनाए रखना। Hoping sky Mohit Singh top weight में सरप्राइज के लिए एक घोड़ा यार आ, देख सकते हैं आप, बाईस सौ मीटर जा रखा है साढ़े अट्ठावन किलो में, ठीक है। तो बाकी इन्हीं दोनों में पिक लेके चलूँगा। और ठीक है दोस्तों, उम्मीद कर सकता हूँ बस यार, क्योंकि कलकत्ता फिर रिपीट कर रहा हूँ, कार्ड फिर से ठीक नहीं लग रहा है जैसा कल गया है उन्नीस तारीख का race. और बस उम्मीद ही कर सकते हैं कि बेटर जाए और best of luck, all the best. इसके बाद मिलते हैं, शायद एक दो दिन का ब्रेक है और उसके बाद शायद दिल्ली की race है तो दिल्ली में मिलेंगे उसके बाद। ठीक है दोस्तों, बाय, टेक के मेरे भाइयों, बाय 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 बाय।